नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो अगर आप ब्रेड से कुछ नया और स्वादिष्ट ऐसा नाश्ता बनाना चाहते हो तो आज मैं आपको ब्रेड की एक स्वादिष्ट रेसिपी बना के दिखाने वाली हूँ, जो आपने पहले कभी नहीं बनाई होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये ब्रेड का स्वादिष्ट नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसका बैटर बनाना है। तो उसके लिए मैंने यहाँ चार चम्मच बेसन लिया है। फिर हमें रेसिपी क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें दो चम्मच बारीक सूजी डालनी है। तो आप इसमें दो चम्मच चावल का आटा भी डाल सकते हो। फिर हमें इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालनी है। फिर हमें इसमें एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डालना है। फिर हमें इसमें एक चम्मच धनिया का पाउडर डालना है। फिर हमें इसमें स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डालनी है। फिर हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर हमें इसमें एक चम्मच जीरा डालना है। तो आप इसमें जीरे के पाउडर भी डाल सकते हो। फिर आखिर में हमें इसमें आधा कप बारीक कट किए हुए हरी धनिया डालनी है और इन सारे इंग्रेडिएंट्स में हमें ठंडा पानी डालना है और इसका हमें गाढ़ा सा बैटर बनाना है। तो हमें ये सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो इसमें एक भी काट नहीं रहने देनी है। तो इसीलिए हमें इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है और इसका हमें ठीक सा बैटर बना लेना है। तो अभी यहाँ इसका बैटर बन के तैयार हो चुका है। तो हमें इस प्रमाण में इसका बैटर बनाना है। फिर यहाँ मैंने ब्रेड लिए हैं। तो सबसे पहले अभी हमें इन ब्रेड को गोल गोल आकार में कट करना है। तो उसके लिए मैंने यहाँ एक बाउल लिया है। तो आप इन्हें चौकोनी आकार में भी कट कर सकते हो। तो देखिए इस तरह से हमें इसके गोल गोल पीसेस करने हैं। फिर हमें इस ब्रेड के पीसेस को इस बेसन के बैटर में डिप करना है। तो इसे हमें अच्छी तरह से दोनों तरफ से बेसन लगा देना है। तो ये बैटर इसे अच्छी तरह से लगना चाहिए। फिर आखिर में अभी हमें इन्हें फ्राई करना है। तो उसके लिए मैंने गैस पे तेल रख दिया है। फिर तेल गर्म होने के बाद हमें इसमें सारे ब्रेड के पीसेस डाल देने हैं और गैस को एकदम बारीक रख के हमें इन्हें दोनों तरफ से ब्राउन और क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। तो अभी यहाँ ये ब्रेड के पीसेस अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं और ये अभी गर्मा गर्म क्रिस्पी बन के तैयार हो चुके हैं। तो आप इन्हें गर्मा गर्म ग्रीन चटनी के साथ नाश्ते में एक स्नैक की तरह सर्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। तो thanks friends watching my video.